Good morning everyone, welcome to Civil Services Study, welcome back. Practice set number 342 पर आ जाइए UPPCS के लिए। फोकस करेंगे इसमें हम इंपॉर्टेंट Current Affairs के प्रश्नों पर। इस टेस्ट सीरीज़ की प्लेलिस्ट बना रखी है, वहाँ पर आप टेस्ट नंबर वन से लेकर इस टेस्ट तक पहुँच सकते हो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो क्वेश्चन नंबर वन पर आ जाइए। देखिए, जैसे किसी भी टॉपिक से प्रश्न को जो है किसी भी तरह से पूछा जा सकता है, वो एग्जामिनर के ऊपर है कि किस तरह से पूछेगा, तो हर तरह से तैयार रहना है। क्वेश्चन नंबर वन का उत्तर करिए इसी बात पर। हाल ही में प्रसिद्ध मराठी लेखक डॉक्टर श्रवण कुमार लिम्बाले को वर्ष 2020 के तीसवें सरस्वती सम्मान के लिए चुना गया है। इस पुरस्कार की स्थापना कब हुई थी बताइए। सन 2000 से तो पहला ही है ये, ठीक है, 2001 से भी पहला हो गया फिर तो उन्नीस सौ पचानवे से ही पहला है, उन्नीस सौ इक्यानवे ऑप्शन नंबर ए है इसका आंसर। तो वर्ष उन्नीस सौ इक्यानवे में के के बिरला फाउंडेशन द्वारा सरस्वती सम्मान की स्थापना की गई। यह सम्मान हर साल संविधान की आठवीं अनुसूची में वर्णित किसी भी भारतीय भाषा में पिछले दस वर्ष में प्रकाशित भारतीय लेखकों की उत्कृष्ट साहित्यिक कृति को प्रदान किया जाता है। कितनी भाषाएँ हैं आठवीं अनुसूची में? वर्तमान में बाईस भाषाएँ। वैश्विक लैंगिक अंतराल रिपोर्ट कितने क्षेत्रों में लैंगिक अंतराल का परीक्षण करती है बताइए? कितने क्षेत्रों में करती है? पांच क्षेत्रों में नहीं, चार क्षेत्रों में। तो हाल ही में यानी 30 मार्च 2021 को विश्व आर्थिक मंच के द्वारा वैश्विक लैंगिक अंतराल रिपोर्ट 2020 जारी की गई। रिपोर्ट कहती है कि वैश्विक लैंगिक अंतराल सूचकांक में एक सौ छप्पन देशों को शामिल किया गया है और यह सूचकांक चार क्षेत्रों में लैंगिक अंतराल का परीक्षण करता है। वो चार क्षेत्र कौन-कौन से हैं? आर्थिक भागीदारी और अवसर, शैक्षणिक उपलब्धियां, स्वास्थ्य एवं उत्तरजीविता, राजनीतिक सशस्त्रीकरण। क्वेश्चन नंबर थ्री, वैश्विक लैंगिक अंतराल रिपोर्ट 2021 से रिलेटेड दो स्टेटमेंट है, यहाँ पर बताना कि इनमें से कौन सा करेक्ट होगा। यह रिपोर्ट विश्व आर्थिक मंच द्वारा जारी की गई है और दक्षिण एशिया क्षेत्र में भारत शीर्ष प्रदर्शन करने वाले देशों में से एक है। शीर्ष प्रदर्शन एक सौ छप्पन देशों में एक सौ चालीसवां स्थान लेकर आया। क्या, क्या शीर्ष प्रदर्शन किया है? बेकार प्रदर्शन किया बिल्कुल। तो विश्व आर्थिक मंच यानी वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम द्वारा जारी वैश्विक लैंगिक अंतराल रिपोर्ट 2021 में भारत 28 पायदान नीचे आ गया है। ठीक है, इसे पहली बार किसे इस रिपोर्ट को पहली बार वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के द्वारा 2006 में प्रकाशित किया गया था। दक्षिण एशियाई देशों में भारत का प्रदर्शन सबसे खराब है। भारत रैंकिंग में देखा जाए तो एक सौ छप्पन देशों में एक सौ चालीसवें स्थान पर है। क्वेश्चन नंबर फोर पर आ जाइए। हाल ही में कितने राफेल फाइटर जेट फ्रांस से भारत भेजे गए हैं?
देखिए ये चौथा खेमा था इसका, ठीक है, चौथे खेमे में तीन तीन आए, तीन, तो तीन इसका आंसर हो जाएगा। तो इंडियन एरोस्पेस की स्ट्राइक क्षमता को और बढ़ाने के लिए, ठीक है, स्ट्रेट्स एयरबेस फ्रांस से नॉन स्टॉप उड़ान भरने के बाद तीन जो राफेल फाइटर जेट्स है उसकी चौथी खेप भारत पहुंच गई है। और संयुक्त अरब अमीरात के वायु सेना के टैंकरों के द्वारा हवा के बीच में ही लड़ाकू राफेल, इन लड़ाकू राफेल जेट विमानों में ईंधन भरा गया, ठीक है, ईंधन भरने की सुविधा प्रदान की संयुक्त अरब अमीरात ने, जिससे नॉन स्टॉप ये उड़ते रहे और भारत पहुंच गए, ठीक है। चौथी खेप है ये और तीन आए इस बार। क्वेश्चन नंबर फाइव पर आ जाइए। चर्चा का विषय बना हुआ है शांतिर अग्रसेना 2021, जो एक संयुक्त सैन्य अभ्यास है, किस देश का है ये? और नया है, बिल्कुल न्यूली इसका उद्घाटन किया गया, मतलब इस नाम से अब एक संयुक्त सैन्य अभ्यास होगा। यह है बांग्लादेश का। ऑप्शन नंबर बी है इसका आंसर। उनकी आज़ादी के 50 वर्ष और शेख मुजीबुर रहमान की जन्म शताब्दी के उपलक्ष्य में जो है इसको लॉन्च किया गया। तो बांग्लादेश में शांतिर अग्रसेना 2021 नामक एक बहुराष्ट्रीय सैन्य अभ्यास 4 से 12 अप्रैल 2021 तक आयोजित किया जा रहा है, ठीक है। इस अभ्यास का विषय क्या होगा? Robust peace keeping operation. Bangladesh के राष्ट्रपिता बंगबंधु शेख मुजीबुर रहमान की जन्म शताब्दी और देश की मुक्ति के गौरवशाली 50 वर्ष पूरा होने के उपलक्ष्य में जो है यह अभ्यास आयोजित किया जा रहा है। रॉयल भूटान आर्मी, इन श्रीलंकाई आर्मी और बांग्लादेश आर्मी की टुकड़ी के साथ भारतीय सेना भी इस बहुराष्ट्रीय अभ्यास में भाग ले रही है, ठीक है। 4 अप्रैल से 12 अप्रैल तक बांग्लादेश में। क्वेश्चन नंबर सिक्स पर आ जाइए। हाल ही में चर्चा में रहे फिल्म अभिनेता रजनीकांत निम्नलिखित में से किन पुरस्कारों से सम्मानित किए जा चुके हैं? पद्म भूषण, पद्म विभूषण, ज्ञानपीठ पुरस्कार, दादा साहब फाल्के पुरस्कार। देखिए ये ठहरे फिल्म अभिनेता, डायरेक्टर, प्रोड्यूसर, ठीक है। तो ज्ञानपीठ पुरस्कार मिलता है साहित्य के क्षेत्र में, तो एलिमिनेट कर दिए चौथे को, कट जाएगा क्या सारा का सारा, दो चले जाएंगे। अब मुद्दा यह है, इनको पद्म भूषण से पहले तो, हाँ, पद्म विभूषण से पहले तो पद्म भूषण दिया गया होगा, ठीक है, और पद्म भूषण इनको मिल चुका है, पद्म विभूषण इनको मिल चुका है, तो पद्म भूषण भी मिल गया होगा। और हाल ही में जो है दादा साहब फाल्के भी घोषणा इनके नाम से कर दी है, कर दी है तो मिल ही गया, ठीक है। जो कि पुरस्कार ये प्राप्त करेंगे आने वाले एक दो महीने में। इसको एलिमिनेट कर दीजिए, वन टू थ्री इसका आंसर हो जाएगा।
तो दिग्गज अभिनेता रजनीकांत को इक्यावनवें दादा साहब फाल्के पुरस्कार से सम्मानित किया गया है, जो भारत में सर्वोच्च फिल्म सम्मान है। प्रतिष्ठित अभिनेता रजनीकांत को भारतीय सिनेमा में उनके शानदार योगदान के लिए वर्ष 2020 का दादा साहब फाल्के पुरस्कार दिया गया है। यह पुरस्कार उन्हें 3 मई 2021 को प्रदान किया जाएगा। देखिए, आप सन के साथ कंफ्यूज मत हो जाना, ठीक है, और सन के साथ वो ना ही पूछे एग्जाम में, ठीक है। कहीं कहीं 19-20 में बहुत कन्फ्यूज़न रहता है। आपको इक्यावनवा याद रखना है या हाल ही का याद रखना है। अब पीछे उतना पुराना तो पूछेगा नहीं अमिताभ बच्चन वाला, क्योंकि ये नया मिल चुका है, ठीक है। देखिए, रजनीकांत यह पुरस्कार पाने वाले बारहवें दक्षिण भारतीय हैं, ठीक है। इससे पहले डॉक्टर राजकुमार को और अक्कीनेनी नागेश्वर राव को, के बालचंद्र, ठीक है, बालाचंद्र जैसे दिग्गजों को इस पुरस्कार से सम्मानित किया जा चुका है दादा साहब फाल्के। देखिए, महान अभिनेता को पिछले दिनों पद्म भूषण और पद्म विभूषण से भी सम्मानित किया जा चुका है। रजनीकांत की बात हो रही है। क्वेश्चन नंबर सेवन पर आ जाइए। निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित है? अंतर्राष्ट्रीय बाल पुस्तक दिवस के सामने दो अप्रैल लिखा है और विश्व ऑटिज्म जागरूकता दिवस के सामने भी दो अप्रैल लिखा है। ये दोनों सही हैं, दोनों गलत हैं? ये दोनों सही हैं। तो अंतर्राष्ट्रीय बाल पुस्तक दिवस यानी इंटरनेशनल चिल्ड्रंस बुक डे का आयोजन एक अंतर्राष्ट्रीय गैर लाभकारी संगठन, उस संगठन का नाम है international board on books for young people द्वारा पढ़ने के प्रति प्रेम को प्रेरित करने और बच्चों की पुस्तकों पर ध्यान देने के लिए उन्नीस सौ सड़सठ से प्रतिवर्ष दो अप्रैल को किया जाता है। और 2021 के अंतर्राष्ट्रीय बाल पुस्तक का विषय थीम क्या है? The music of words. विश्व ऑटिज्म दिवस की बात करें तो विश्व ऑटिज्म दिवस दुनिया भर में ऑटिज्म स्पेक्ट्रम डिसऑर्डर से पीड़ित लोगों के बारे में जागरूकता बढ़ाने के लिए हर साल 2 अप्रैल को अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर मनाया जाता है। क्वेश्चन नंबर एट पर आ जाइए। विजय हजारे ट्रॉफी 2020-21 का विजेता कौन है बताइए? विजय हजारे ट्रॉफी जो एक क्रिकेट से संबंधित ट्रॉफी है, जैसे रणजी हो गई, ठीक है, कौन है इसका विजेता? यह प्रश्न इंपॉर्टेंट इसलिए हो सकता है, UPPSC में इसलिए पूछा जा सकता है क्योंकि फाइनल मुकाबला हुआ था मुंबई और उत्तर प्रदेश के बीच में, लेकिन उत्तर प्रदेश इसमें उप विजेता है, ठीक है, और मुंबई इसमें विजेता है, इसलिए इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। तो 20 फरवरी से 14 फरवरी 14 मार्च 2021 तक भारत का list A cricket tournament Vijay Hazare trophy 2020-21 Bharat के विभिन्न शहरों में आयोजित किया गया। 14 मार्च 2021 को इसका फाइनल खेला गया था अरुण जेटली क्रिकेट स्टेडियम में, जिसका पूर्व नाम क्या है? फिरोज शाह कोटला स्टेडियम, दिल्ली।
मुंबई और उत्तर प्रदेश के बीच फाइनल मुकाबला खेला गया विजय हजारे ट्रॉफी 2020-21 का। इस फाइनल मुकाबले में मुंबई ने उत्तर प्रदेश को छः विकेट से हराकर चौथी बार ये ट्रॉफी जीत ली। तो मुंबई ने विजय हजारे ट्रॉफी कौन सी बार जीती है? चौथी बार जीती है, उत्तर प्रदेश को हराया है। क्वेश्चन नंबर नाइन पर आ जाइए। निम्नलिखित कथनों में से कौन से सही हैं? पहला है पाँच फरवरी 2021 को पाँच फरवरी 2021 से आठ मार्च 2021 के मध्य भारत इंग्लैंड के बीच चार टेस्ट मैचों की सीरीज़ भारत में संपन्न हुई। भारत ने चार टेस्ट मैचों की जो सीरीज़ है वो तीन एक के अंतर से जीत ली और इस जीत पर भारत को एंथोनी डीमेलो ट्रॉफी प्रदान की गई। यह भारत की घरेलू सरजमी पर तेरहवीं टेस्ट सीरीज़ है। देखिए, स्पोर्ट्स से रिलेटेड प्रश्न यूपीपीसीएस में पूछे जाते हैं, दूसरे कॉम्पिटिटिव एग्जाम में भी पूछे जाते हैं, लेकिन यूपीएससी नहीं करती कभी भी, ठीक है। इसलिए यूपीएससी की अगर अगर आप पेपर देने जा रहे हो सिविल सेवा का, तो कभी भी विम्बलडन, यूएस, फ्रेंच ओपन, इन सब के बारे में मत पढ़ना, स्पोर्ट्स के बारे में मत पढ़ना, क्रिकेट ये कौन जीता वो कौन जीता, या ICC champions trophy, player of the year, series of the match, ये सब चीज़ ये नहीं पूछती है यूपीएससी, ठीक है। PCS में पूछे जाते हैं लेकिन ये, और ये तीनों के तीनों स्टेटमेंट करेक्ट है एकदम, इसलिए डी है होगा इसका आंसर, ठीक है। तो देखिए, सीरीज़ के चौथे और अंतिम मैच में 101 रन बनाने वाले भारतीय क्रिकेट विकेट कीपर ऋषभ पंत को प्लेयर ऑफ द मैच चुना गया और इस सीरीज़ में 32 विकेट लेने वाले और 189 रन बनाने वाले भारतीय ऑफ स्पिनर रविचंद्रन अश्विन को प्लेयर ऑफ द सीरीज़ चुना गया, ठीक है। तो टेस्ट मैच या हाल हाल ही में कोई ओडीआई हुआ है उसमें किसी ने अच्छा प्रदर्शन किया है, आईपीएल तक से रिलेटेड प्रश्न PCS तक की परीक्षाओं में पूछे जाते हैं, यूपीएससी में नहीं। लेकिन क्वेश्चन नंबर दस पर आ जाइए। हाल ही में नीति आयोग तथा रॉकी माउंटेन इंस्टीट्यूट इंडिया द्वारा जारी रिपोर्ट के अनुसार वर्ष 2030 तक भारत के इलेक्ट्रिक वाहन वित्त पोषण उद्योग का आकार कितना होगा? बताइए। दस लाख करोड़, तीन दशमलव सात लाख करोड़, पाँच लाख करोड़, सौ लाख करोड़। देखिए, कुछ बिना मतलब के, बिना सर पैर के स्टेटमेंट होता है, मतलब विकल्प होता है। सौ लाख करोड़, ठीक है, इलेक्ट्रिक वाहनों की बात हो रही है, इतना ज़्यादा कैसे हो सकता है? ठीक है, ये तो सौ गुना हो गया, दस गुना हो गया कम से कम, तो गलत है। दस लाख करोड़ से भी कम है, पाँच लाख से भी कम है, तीन दशमलव सात लाख करोड़।
तो 9 मार्च 2021 को जो है नीति आयोग और रॉकी माउंटेन इंस्टीट्यूट इंडिया के द्वारा भारत में इलेक्ट्रिक वाहनों हेतु वित्त पोषण पर एक नई रिपोर्ट जो है वो जारी की गई है। इस रिपोर्ट का जो नाम है वो है mobilising electric vehicle finance in India. क्या है? Mobilising electric vehicle finance in India. इस रिपोर्ट के मुताबिक भारत में वर्ष 2030 तक इलेक्ट्रिक वाहन उद्योग का आकार लगभग तीन पॉइंट सात लाख करोड़ होगा, अर्थात वर्तमान आकार से 80 प्रतिशत अधिक होगा। बढ़ते प्रदूषण को देखते हुए बहुत आवश्यकता है इलेक्ट्रिक वाहनों की, क्योंकि वो तो ज़ीरो पोल्यूशन जो है निकालते हैं। ठीक है, बैटरी चार्ज होती है। चलिए, तो 10 प्रश्न ऐड किए गए थे इसमें, इनकी प्रैक्टिस एक बार कर लीजिएगा। आप सब्सक्राइब कर सकते हो Civil Services Study चैनल को लेटेस्ट वीडियो नोटिफिकेशन पाने के लिए। बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए। ये रेड कलर का जो बटन है सब्सक्राइबर का, इसको दबाकर ब्लैक कर दीजिए सब्सक्राइब का।